हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Dates एंड फिग यानी कि खजूर और अंजीर से बना दूध। इस सर्दियों की सीज़न में इस healthy milk को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। एट पीसीस खजूर, ये काली वाली खजूर है जिसके मैंने बीज निकाल दिए हैं। फोर पीसीस अंजीर यानी कि fig, fifteen to twenty pieces पिस्ता, ट्वेल्व टू फिफ्टीन पीस काजू, two tablespoon sugar, twelve to fifteen pieces almonds यानी कि बादाम और हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर, एक वन लीटर मिल्क। अब एक पैन लेंगे, उसमें हम सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करेंगे। हमें ड्राई फ्रूट्स को ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा एक से डेढ़ मिनट इसे रोस्ट करना है। ड्राई फ्रूट को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना ज़रूरी है ताकि ड्राई फ्रूट्स जले नहीं। ड्राई फ्रूट्स हमारे रोस्ट हो गए, अब फ्लेम बंद कर देते हैं। इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। ड्राई फ्रूट्स ठंडे हो गए। अब हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, उसमें ड्राई फ्रूट्स को क्रश कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा क्रश नहीं करना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इसे थोड़ा मोटा ही रखना है। उसी सेम जार में हम खजूर और अंजीर को क्रश करेंगे। खजूर और अंजीर को क्रश करने के लिए इसमें हम पानी नहीं मिलाएंगे, इसमें हम अब दूध मिलाएंगे। इसकी हमें इस तरह से फाइन पेस्ट बनानी है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें मैंने नीचे पानी रख पानी डाला हुआ है ताकि दूध नीचे तले में चिपके नहीं, इसलिए ये दूध मैंने मलाई निकाला हुआ दूध लिया है। इस रेसिपी के लिए हमें फुल फैट मिल्क की ज़रूरत नहीं है क्योंकि Dates और फिग की वजह से वो ऑलरेडी हैवी हो जाएगा दूध। अब हम इसे हाई फ्लेम पर एक बॉईल आने तक पकने देंगे। बीच-बीच में इसे थोड़ा सा चलाते रहेंगे। दूध बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें खजूर और अंजीर की पेस्ट मिलाएंगे।
थोड़ी देर इसे लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली हिलाकर मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर रख देंगे बॉईल होने तक या फिर फोर टू फाइव मिनट्स के लिए, ताकि डेट्स और फिग अच्छे से पक जाए और दूध में उसका टेस्ट बैठ जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं, दूध अब लगभग पक चुका है। इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें चीनी मिलाएंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसमें हम आधे टी टीस्पून के करीब इलायची पाउडर मिलाएंगे और तीन बड़े चम्मच के करीब जो हमने ड्राई फ्रूट को क्रश किया था उसे मिलाएंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इस, इसके बाद भी इसे एक से दो मिनट तक इसे बॉईल होने देंगे। दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब ये हमारा दूध रेडी है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। फिर दूध को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है, इसे गर्म ही सर्व करना है। चलिए, हमारा दूध अब रेडी है।